हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे बद्वे की रोटी और हरे धनिये की चटनी हेलो वेल्कम टू माई यूटूब चैनल उज्मा किचिन्स आज हम बद्वे की रोटी और धनिये की चटनी बनाएंगे और इसे बनाने के लिए मैंने यहां पर बद्वा लिया है एक किलो इसक तो अच्छी तरीकी से धोलें क्योंकि इसमें मट्टी बहुत ज्यादा होती है तो इसको सबसे द्हान रखना है कि इसमें बिल्कुल भी मट्टी नी रहना चाहिए इसको अच्छे से बॉश करना है तो इसको मैंने करीब तीन-चार बार दोया है साफ करके बिल्कुल दोने के तो मैंने कुकर बत्वा डाल दिया है और बत्वा डालने के बाद हम इसमें और बत्वा डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे वन टी स्पून नमक तो हम इसमें वन टी स्पून नमक डाल रहे हैं और नमक डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे एक पानी और पानी डालने के बाद हम इसका धक्कान लगा देंगे और धक्कान लगाने के बाद हम इसमें सिर्फ दो सीटी लगाएंगे तो सिर्फ हम यहां पर दो सीटी लगा लेंगे दो सीटी बहुत अच्छे से उबल के तयार हो जाएगा यह तो देखिए हमने दो सीटी लगाई है और बत्वा बह में डर्म करने के बाद हम इसको ग्राइड ответ हृ इसको सकते लिए त। पाणि को कुने खिसको गूने के और हम इसको इसको पीस लेंगे। तो देखिए बत्वा को ठंडा होने रख दिया है मैंने ठंडा होने के बाद हम इसे जार में पीस लेंगे ठंडा हो गया है बत्वा तो मैं इसे जार में पीस रही हूं तो यह देखिए अब हम इसको पीस रहे हैं और बत्वा हमारा पिसके बिल्कुल तैयार हो गया है बहुत बढ़िया तरीके से पीस आई ए अब हमने चार कप करिवाटा लिया है उसमें हमने डाला है आधा चम्मच नमक क्योंकर नमक हमने अल्रेडी बत्वा में डाला है पहले बत्वे Birazмо कि educate me में ब्लकुर वेहा हुआ होे हैं हुआ हो कि और अगर आटा कम तो आपाथा में थोड़ा और डले हम ALL करते हुए , मैं इसको कुण देंगे उसमें पानी हमने तो पानी बत्वे का हुआ थोड़ा सा बचाता थक की सक्वाणिक पंपिशा को कि गृना है तो पानी को बिल्कुल वेस्ट नहीं करेंगे यूजिकि वह बहुत फायदेमंद होता है बत्विय का पानी तो जो भी बचे वह आप इसमें आटा गुंदे में इस्तमाल कर ले और आटा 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 कर ले तो देखिए हमने इसका आटा लगा लिया है इसका आटा हम ऐसा तो पानी का हाथ लगाते हुए मैं इसमें आटा अच्छी से गूंद रही हूं तो उस पानी का इस्तमाल मैंने आटा गूंदे में कर लिया वो वेस्ट नहीं करते हैं यह देखिए हमारा अटा गुन्द के तयार हो गया है दो हमारा तयार है और आप ने थोड़ा सा यहां पर पांब फ्रीज यह लिए लिए हैं में हम रोटियां बेलेंगे सुखाट लगा के थोड़ा रोटियों के साइज में इसको बेल लेंगे रोटी को बथवियों की रोटी को सबसे पहले हम रोज त्यार कर लेंगे पेड़े बना लेंगे हम रोटी बनाने के लिए तो हम सारे आटे के पेड़े बना लेंगे हम पेड़े बन गए हैं अब हम रोटियां बनाएंगे यहां मैंने तावा गराम होने के लिए रख दिया है गैस पे और रोटियां हम यहां बेल लेंगे सूखा आटा लगाते वोई थोड़ा सा और यह बढ़वे की रोटी बहुत ही टेस्टी लगती है सरदियों में तो इसको जरूर बनाएं और हरी धनिय की चटनी बनाएं साथ मिर्च की बहुत टेस्टी लगती है उसको बना के साथ में सर्प करें और ओपर से रोटियों पर लगा लें थोड़ा घी तो देखिए हमने इसको बेल लिया अच्छे तरीके से अब इसको बेल लिया अब इसको तवे पर डाल देंगे तवा गरम हो गया अच्छे से तो यह हमने तवे पर डाल दी रोटी और रोटि को हमने दो सेगें के बाद पलट दिया है अगर आप पराठे बना रहे हैं बत्वे के तो आप यहां पे इस पे तेल लगा दें तो यह पराठा तैयार हो जाएगा जैसे पराठे को हम तेल लगा के सेकने हैं लेकिन मैं इसकी रोटी बना रही हूं तो इसमें तेल नहीं लगा रही हूं मैं खाले इसको सेक रही हूं ग तो देखिए यह रोटी सीख गई है इसी तरीके से हम दूसरी रोटी भी शेक लेंगे बत हुए कि इसको भी मैंने तबर डाल दिया है और इसको भी अब हम पलट-पलट के शेक लेंगे अच्छे से कि अब कर दो ठाल है की शोड़ी यह यह है और एक्ष्चे जिल्या गरिए भी मैंने तरीके से एंगे घाल आपक हम दूसरी कि जिल्ग यह पुद्ध तो यह देखिए और अब इसको भी हम प्लेट में रख लेंगे और रोटियों पे हम लगा लेंगे देशी घी तो यह देखिए रोटियों पे देशी घी लगा लिए अच्छे तरीके से और हरी दन्य की चटनी के साथ हम इसको सर्फ करेंगे अगर आपको वीडियो पसंद आई हो चैनल को लाइक करें शेयर करें सस्क्राइब करें थैंक यू